अस्सलाम वालेकुम। मेरा सवाल ये है कि मैं एक दुकान पे काम करता हूँ और वहाँ बहुत सारे लोगों का आना जाना होता है, लेकिन सवाल ये है कि हमसे बड़े बड़े कई लोग ऐसे आते हैं जो हमको अंकल और Mamu बोलते हैं, मतलब ऐसा है कि पूरे बाल उनके वाइट भी हो जाते हैं। तो क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है या फिर यहाँ? और ख़ास करके औरतें इसमें उनकी बच्ची भी बड़ी बड़ी रहती है और वो भी अंकल, ये भी अंकल। अब समझ में ना आता ये अंकल बोलते ये तो नाना बोलना चाहिए फिर।
कल भाई ने सवाल किया कि दुकान में काम करते हैं और लोग आकर जो उनसे उम्र में ज़्यादा है उनको इस तरह के ख़िताब अलक़ाब देते हैं जो उम्र में ज़्यादा लोगों को आमतौर पर, जैसे अंकल बोलना, चचा बोलना, Mamu बोलना, जबकि वो नहीं है। तो देखिए, किसी को कुछ अलक़ाब जो दिए जाते हैं, टाइटल्स जो दिए जाते हैं, वो दो चीज़ों से दिए जाते हैं। एक as a token of respect, ठीक, एक इज़्ज़त के लिए, या तो as a token of need, ज़रूरत के लिए कि वो इतने बड़े आलिम साहब है तो कैसा उनको मैं बोलूँगा, वो मेरे से छोटे भी हो तो आप क्या बोलते हैं उनको, हज़रत जी। एक बच्चा है जो हाफिज़ आलिम मुफ्ती बन के आ गया तो आप उसको भी हज़रत जी बोलते हैं, हालांकि इतना छोटा है आपसे वो, उसकी उसका उसकी डिग्री, उसका नॉलेज डिमांड करता है आपसे, तो वो नीड है, वो आपको बोलना पड़ेगा उसको वैसा। कभी कभी पोजीशंस होती है, जैसे एक जज है, जज अगर एक यंग जज भी आ जाए तो उसको आपको समझ ना वही रिस्पेक्ट देना पड़ती, बूढ़े से बूढ़े इंसान को उमी लॉर्ड बोलना पड़ता उसको, हालांकि उम्र में छोटा है वो, तो कभी कभार रिस्पेक्ट से बोलते हैं और कभी कभार तन से लोग बोलते हैं, ठीक। अब एक रिस्पेक्ट है, ज़रूरत है, फील्ड की नीड है, वो पोजीशन नीड करती, वो एक है, और एक कभी होता है लोग तन से बोलते हैं, ठीक। अब मैं अपनी ज़िंदगी में मैं समझता हूँ जब से मैं ये काम में आया, लोग मुझे फैज़ भाई बोलते हैं, इवन एज्ड औरतें, जैसा कि आ, मैं समझता हूँ मेरी एज जब ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव ईयर्स मुश्किल से होंगी, एज्ड औरतें फैज़ भाई हमारा ये मसला फैज़ भाई, तो जो आसपास वाला अरे वो तो उनके पोते पातियाँ हैं, उनके तो नाते नवासी हैं और वो आपको फैज़ भाई बोल रहे हैं, तो एज अ रिस्पेक्ट है ये, ये रिस्पेक्ट के लिए बोल रहे हैं कि ये दीन के हमको मसले हल कर रहे हैं तो भाई बोल के ख़िताब कर रहे हैं, तो यहाँ हम उसको बुरा नहीं फील करेंगे, हम क्यों बुरा फील करें उस चीज़ से। तो ये एक चीज़ है। अब जैसे आप कोई जॉब पर है, कोई काम पर है, और अगर उस काम में वो ट्रेंड है कि लोग वहाँ यही बोल के पुकारते ओ भाई साहब, हालांकि वो आपसे बड़े उम्र है, फिर भी आप ऐसे एक बूढ़ा आदमी आपको भाई साहब बोल रहा, ठीक है। या फिर कभी कभार क्या होता है, कुछ चीज़ें अलक़ाब रहती जो बच्चों को समझ में नहीं आता और वो बोलना शुरू कर, जैसा कि मार्केट में गए, ओ चचा वो बताओ ना, ओ Mamu बताओ, तो उनको लगता है चचा Mamu ही बोलना पड़ता है सेल्समैन को, तो एक थॉट प्रोसेस बन जाती है उनकी, तो वो भी किसी को चचा Mamu बोलना शुरू कर देते हैं। तो ये इस तरह से चीज़ें होती याद रखें, वो हालात माहौल के हिसाब से डेवलप होती याद रखें, और वो थोड़ा सा कभी कभार मुश्किल होता है माहौल के हिसाब से। जैसे मिसाल के तौर पर जब मेरे बच्चे छोटे थे और यहाँ आते सबको चाचा बोलते थे, लेकिन अब जितना स्टाफ बढ़ गया सब भाई बोलते थे, तो वो भी भाई बोलना शुरू कर दिया। मैं उनको बोला तुम भाई क्यों बोलते हो? और वो उन्होंने दूसरों से सीखा ना, सब बोल रहे फलां भाई फलां भाई, तो वो चाचा नहीं बोलते किसी को भी, भाई बोलते, और मेरे दोस्तों को चाचा बोलते, लेकिन क्योंकि मेरे दोस्तों को मैं भाई नहीं बोलता हूँ ना, तो वो क्या करते, फलां नाम लेता हूँ तो नाम से चाचा जोड़ देते। लेकिन स्टाफ चूँकि वो करता और घर में ही होता है, जैसा कि मिसाल के तौर पर आप घर में छोटे थे और आपके बड़े भाई की शादी होगी, तो आप क्या बोलते थे उनको, भाभी, भाभी माँ, भाभी, भाभी। उनके बच्चे जो पैदा होते हैं ना तो अपनी अम्मा को भाभी बोलते हो, क्यों? वो सबको भाभी बोलते हैं सुनते ना, तो अम्मी नहीं बोलते हो, भाभी जान, भाईजान। आप बोलते भाभी जान भाईजान, यार इसकी अम्मी और अब्बा को बोलता है भाभी जान भाईजान। तो बच्चे वो करते। तो कभी मार्केट में क्या होता, ट्रेंड होता, लोगों को लगता कि सब लोग ये बोलते तो उन्हें बताता तो अब उन्हें ये बोलना चाहिए, समझ रहे आप? तो वो रहता। तो ऐसे कोई चीज़ सामने आए तो डिसरिस्पेक्ट नहीं समझना, या तो आप ये समझो कि बूढ़ी औरत आ गई जिनके बच्चे भी इतने बड़े कि आपकी उम्र के और आपको बोल रही भाई साहब ये बताइए ना, तो आप समझना एज अ रिस्पेक्ट या एज आ फील्ड में ये चीज़ चलती है, सब बोलते हैं, उसको अपने लिए बुरा नहीं समझना, याद रखिए, क्योंकि फिर उससे क्या होगा, आपका दिमाग ख़राब होता है। ऐसा मिसाल के तौर पे कोई आया भाई साहब ये बताइए, तो आपने देखा ये ठीक है, अब एक एकदम बूढ़ा आदमी आकर भाई साहब ये बताइए, तो आप ले तेरी उम्र देख, तेरे बाल देख, जाने दो ना, कस्टमर है, प्रोडक्ट बेचना अपना काम है, अगर वो इससे ले जाता तो इससे ले जाने दो, मतलब अपने आप को फिट कर लेना माहौल में, हर एक बुरे हालात से एक फ़ायदा लेके निकलना इंसान, लिहाजा उसको नेगेटिव लेने की ज़रूरत नहीं है, मनफी मुस्बत रहिए। हत्ता कि कोई टॉन्ट मार के बोलते, एक चचा बोलना भी तो चचा लंबा, वो भी एक टॉन्ट है, सरकाज़म है वो, ओ Mamu सरकाज़म है, ओ खाला सरकाज़म है, बट जाने दो, उससे मसला नहीं, आप वो करते रहिए। सेकंड, उसी का एक पार्ट ऐड कर देता हूँ, आपने जो कि सवाल किया, कभी कभार होता है कि आपकी पोजीशन और पोस्ट डिमांड करती है कि आप सबको छोटा समझे अपने आप से, हालांकि आप उम्र में उनसे छोटे होते हैं, वो भी आपको करना पड़ता है। रीज़न मीन कि आपकी पोजीशन डिमांड करती है, अगर आप वैसा नहीं करेंगे तो बहुत मसले हो जाते हैं। ऐसा मेरे पास कोई आएगा या तो मेरे पास काम करेंगे, मेरे साथ रहेगा, मैं किसी को ना सिंगल नाम से पुकारता हूँ। रीज़न कि मेरा किसी को भाई चचा बोलना वो बहुत अलग मायने में लिया जाता। तो एज ए रिस्पॉन्सिबल पर्सन मैं सबको अपने से छोटा समझता हूँ, सबको सिंगल नहीं, मिस्टर फलां मिस फलां से पुकारता हूँ, बाजी बहन खाला अम्मा उनको नहीं लगा सकता हूँ मैं, मुश्किल हो जाती है क्योंकि लोग ऐसा डिजर्व एक्सपेक्ट नहीं करते, ठीक है। तो पोजीशंस कभी डिमांड करती है आपसे, ठीक है। ऐसा कोई आदमी आया आपके पास कोई चीज़ लेके, एक पुलिस ऑफिसर आया तो हर ऑफिसर को ऑफिसर ही बोलते हैं आप, चाहे उम्र में छोटा हो भी तो ऑफिसर बोलते हैं ना उसको, उम्र में बड़ा भी तो ऑफिसर बोलते हैं, तो इस तरह से होता है। तो बहरहाल कभी कभार आपकी पोजीशन करती है, कभी कभार उसकी पोजीशन करती है, कभी कभार आपका मुकाम करता है, कभी उसका मुकाम, ये सारी चीज़ें कॉमन है। तो लिहाजा माइंड ओपन रखते हुए आप उसको पॉजिटिवली लें तो मैं समझता हूँ इंशाअल्लाह ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसी।
अस्सलाम वालेकुम। आप भी हमारे इस काम में तआवुन करें अपनी ज़कात और सदक़ात के ज़रिए। डोनेशन डिटेल्स के लिए डोनेट पर क्लिक करें। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए हैं तो इसे शेयर करें और सवाब के हकदार बनें। रोज़ाना हमारे वीडियोस को पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए वीडियो में दिए गए आईडी को सर्च करें। जज़ाकल्लाह।